हालो दोस्तों कैसे आप सब लोग मैं हूँ हमें द्रोक और स्वागत है आपका एक्स वाइजेड मूवी एक्सप्लीनर क्रियेचर में आज मैं आपको क्रियेचर 3D मूवी एक्सप्लीन करने जा रहा हूँ तो चलिए शुरू करते हैं कहानी की सुरुवात में हम अहान नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि हमांचल पिर्देश के एक छोटे से सहर में अपना एक नए होटल कोलती है और अपने इस नए काम के लिए अहान बहुत एक्साइड़ भी थी और साथ में थोड़ी रेंसर में भी थी और उस होटल को अच्छे से सजाने के लिए और भी बहुत सारी चीज़ें मंगवाती है और इसके बाद एक दिन रात को ड्राइबर अपनी ट्रेक में सारा सामान लेकर आने वाला था वह क्या है या देखने के लिए वह जंगल के अंदर चला जाता है और वह सायद बहुत ही खतरनाक से जानवर गालता है तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि और फिर एक एक करके बहुत सारे गेस्ट आहाना के होटल में आते हैं और इसके बाद होटल में कुनाल नाम का एक देख करें या समझती थी कि साम की पार्टी में यह लड़का गाना गाने वाला है और फिर कुनाल पार्टी में गाना भी गाता है लेकिन इसके बाद पता चलता है कि गाना जो लोग गाने वाले हैं उन्हें आने में थोड़ा लेट हो गया था और कुनाल एक गैस्ट है और आ लेकिन उसकी वाइफ किसी तरीके से बच जाती है लेकिन काफी घायल थी और उसके बारे में पता चलता है तो अहाना उससे मिलने के लिए लिए और उस लड़की के पिता भी वहां पर पहुंचते हैं जो कि आहाना को बहुत बुरा बला सुनाते हैं क्योंकि उनकी बेटी और दामाद आहाना के होटल में रहने के लिए आये थे और इसी जगे पर उन लोगों के साथ इतना बुरा हाथसा हो गया और इसके बाद सब को यह पता चल जाता है कि इस जंगल में कोई बहुत ही खतरनाक जानवर रह रहा है और जिसकी वज़े से यहां पर रहने वाले सभी इंसानों के लिए जान का खत्रा है इसलिए आना के होटल में जितने भी सारे गेस्ट थे उन सबको बाहर जाने से मना कर दिये जाता है और सभी गेस् यहां पर रहने के लिए मना कर देंगे और चले जाएंगे तो उसका होटल दीरे-दीरे बंद हो सकता है और कुनाल यह सब कुछ देखकर आहाना की हेल्प करने की बारे में सोचता है और वह अपने जान पेचान के कुछ हंटर्स को बुलाता है और फिर यह देखा जाता है कि आहाना की है कि आप उसका काम ऊच्छे से चलना शुरू हो जा genau से लहां बस में रॠी घड यह सब हो अदिकर इसके बाद दो वाए जानवर के सामने आग लेकर खड़ा हो जाता है और सबको ये पता चलता है कि ये जानवर आक्से डरता है और ये आदमी दरा सल एक scientist है और वाइस केस को बहुत दिनों सो study कर रहा था और वो यह कहता है कि यह जानवर दरासल एक ब्रहम राक्षास है और यह सब कुछ देखने के बाद आहाना के hotel के सारे चले जाते हैं और फिर bank से दो लोग आहाना से मिलने के लिए आते हैं और उन लोगों को भी यहांपर जो कुछ भी हुआ उसके बारे में पता चलता है और वो लोग आहाना को यह कहते हैं कि आहाना यह hotel बेंच दे क्यूंकि उसके पास इतने पैसे नहीं है वाइब बैंक का ल तो यह जगा छोड़ कर चले जाएं और यह प्रोफेसर इस जानवर को हराने का कोई न कोई रास्ता जरूर निकालेगा लेकिन अहाना यहां से जाने के लिए तैयार नहीं थी वह इन सब का मुकाबला करना चाहती है इसके बाद अहाना कुनाल को अपने पास्ट के बारे में जाती थे और इसके बाद अहाना की पिता ने हार मान कर प्रोफेसर इस जनवर आने के बारे में सुचते और वह सब एक साथ काम करने लगते हैं और जो दो पुलिस ऑफिसर इसके इसको इन लोगों की हल्प करते हैं और फिर वह लोग एक तरकीब निकालते हैं वह लोग एक बस के अंदर एक डमी को रखकर उसके ऊपर कुछ मांस लगा देते हैं जिससे कि वह जानवर इसकी स्मेल से अट्रेक्ट होकर इस बस तक आए और वह लोग उसे मार सकें लेकिन जब वह जानवर यहां पर पह होता और वह उन लोगों पर अटेक करने वाला था लेकिन वह सब अपनी जानवर चाकर बाग जाते हैं लेकिन इसके बाद उन्हें लगता है कि सायद इस गाओं में रहने वाले लोग इस जानवर के बारे में कुछ जानते हों कि आकिरे से कैसे मारा जा सकता है वह गाओं के एक बेटा था जिनका नाम डॉक्टर मोगा है और वह सरपंच उन लोगों को मोगा से मिलने के लिए कहते हैं सायद वह तुम लोगों की कोई मदद कर सके और पिर कुनाल और अहाना को एक सच्छा ही बताता है और कहता है कि उसका असली नाम कुनाल नहीं बलकि करन वाल उत्रह है और वह उसी विल्डर्स ग्रूप का चेयर मैन है जो कंपनी आहना की पिता से उसका घर खरीदना चाहते थी और जो कुछ भी हुआ उस सबसे काफी गिल्टी फील कर रहा था और यहां पर आहाना से माफि मांगने के लिए ही आया था और यहां सारी बात सुनकर आहाना का दिल बिल्कुल तूड जाता है और वायकरन से अपना सारा रिष्टा तोड़ लेती है पिर इसके बाद आहाने डॉक्टर मोगा से जाकर मिलती है और डॉक्टर मोगा से उसे पता चलता है कि इस जानवर को सिर्फ उसे यहां त्यार से मारा जाएगा जिसांतियार को कार्तिक पूरुनिमा की रात को प्रह्मा टैंपल के तालाम में डुबाया जाएगा लेकिन कार्थिक पूरुनिमा आने में वाभी बहुत वक्त था और डॉक्टर मोगा कहते हैं कि उनके पिता ने जब उस जानवर को मारा था तब उन्होंने एक राइफल के यूच किया था और उन्ह करते हैं और उसे पुरानी बातों के लिए माफ कर देती हैं और वो लोग उस जानवर को मारने का फैसला करते हैं और उनके पास अभी भी तीन बुलोट्स बचे थे और फिर दोनों एक प्लान बनाते हैं और आहाना वाजानवर जिस जगह से बाहर आता है उस जगह से लेकर अपने होटल के अंदर तक अपना हाथ काटकर खून डाल देती है जिससे कि वाजानवर खून को समयल करते हुए उस जगह पर आकर पहु शुपी हैं और ऊठाल रेयॉपन किया जाता है और फिर से उसके होटल में गएस्ट आने लगते हैं और हम यह देखते हैं कि यहाना और करन दोनों एक साथ हैं और आहाना की जिन्दिकी से सारी परिशान यहां जा चुकी है और वह अब खोसे और इसी के साथ यह गहानी खत में हो जाती है तो दोस्तों आपको यह कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट आपको में जरू बताएं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें थैंक यू